हम नए राज्यों को मिला के तीन इसमें नए राज्य भी जुडेंगे फॉर्थ फेज में एटीन अप्रेल को गजट नोटिफिकेशन होगा और डेट अफ पोलिंग वुड भी थर्टीन अफ में अजिसका मैप कुछ इस तरह के दिखांगे गा इस समय तक हम इसमे। तिलंगाना, आंधरा, उलिशा गुड़िचा गलताइ ड् ए और देर सब्सक्कांट साथ आंचा 52 थे दिगे बाली समें आफ तरह फिर्थ फेज चब्वेश अप्रेल से शुरू होगी और बीस मई तक चलेगी, बीस मई तक देट अपोल होगी, बीच में नमिनेशन, स्कूरूटनी और विड्रॉल की देट रहेंगी, counting of course is 4th of June, it will look like this, which is in front of you, and phase 5 में 49 constituencies will be going to the poll, phase 6 में 57 constituencies will go to the poll, starting from the Gazette Notification on 29th of April, and finishing on 25th of May 2024, इसका मैप कुछ इस तरह का दिखाई देगा कि mostly UP, बिहार, बंगॉल, उलीशा, और साथ में कुछ नॉर्थ का पुर्षन चालू रहेगा, last phase, 7th phase, notification will be on 7th of May, and polling on 1st of June, तो last polling would be on 1st of June, and counting on 4th, and इस फेज में पूरा पंजाब, हर्याना भी, शामिल रहेगा, मंगॉल, बिहार, उलीशा, इस तरह, बिहार, उलीशा, this is how given, we will share this map also with you, जाकि आप इसे अपने साथ रख सकें, इसके हिसाब से देख सकें, ये भी कोशिश किये हमने, और अगर पूरी phase-wise हम picture दे, ये भी एक अच्छी snapshot है, जिसमें, phase 1 में 102 constituencies, phase 2 में 89, phase 3 में 94, phase 4 में 96, 49, 57, 57, so we will start with the 102, the largest, slowly come down and finish northeast, move up from the south and finish the western area, तो इसमें वैदर और हर चीज का ध्यान रखते हुए, काफी सोचने के बाद ये schedule बनाया गया है, with this, जो single phase, single pole date है, वो 22 state में होगी, दो राज्ये, चार बार में जाएंगे, करनाटका, राजिस्तान, तिर्पुरा, मनिपुर, तीन phase में दो जाएंगे, चार फेज में तीन जाएंगे, उडिशा, मद्यपुर्देश, जारकन, five phase में दो जाएंगे, महरास्टा और जम्मो कश्मीर, जम्मो कश्मीर की हर parliamentary constituency के लिए एक phase होगी, और साथ phase में तीन जाएंगे, उत्रपुर्देश, बिहार, एंड वेस्पंगवाल, with this friends, I end my address,